सो बच्चों, लास्ट क्लास में हम लोगों ने खत्म किया था रेजोनेंस एनर्जी वाला पार्ट, और मैंने इसमें बहुत कुछ आप लोगों को बताया था, राइट। अब स्टार्ट किया था मैंने आप लोगों के साथ hyper conjugation. If you remember, hyper conjugation was the last thing जो मैंने लास्ट क्लास में स्टार्ट किया था, और मैंने आपको बताया भी था कि जो हाइपर कॉन्जुगेशन होता है उसमें कैसे क्या होता है, और इसमें मैंने पूरा मैकेनिज्म समझाया था कि हाइपर कॉन्जुगेशन कैसे करेंगे। तो ये एल्कीन की बात थी, ऐसा ही एल्केन में भी होगा, और एल्केन में हाइपर कॉन्जुगेशन कैसे होगा, बेसिकली इस इफेक्ट को हम लोग प्लस एच इफेक्ट बोलते हैं। तो मैंने ये सबको लास्ट क्लास में बताया था, प्लस एच और माइनस एच दोनों होता है। तो जो मैंने यहाँ पर किया हुआ है इफेक्ट, that is your plus H effect. Plus H effect में मैंने बताया था ना, दो तरह के होते हैं, प्लस एच और माइनस एच। तो जब इलेक्ट्रॉन, देखो इलेक्ट्रॉन ये दे रहा है, हाइड्रोजन अपना इलेक्ट्रॉन लूज करके जा रहा है, तो अगर हाइड्रोजन अपना इलेक्ट्रॉन लूज करके जा रहा होगा, अगर हाइड्रोजन अपना इलेक्ट्रॉन लूज करके जा रहा होगा, तो वैसे केस में इस इफेक्ट को हम लोग बोलेंगे प्लस एच इफेक्ट। अब इसमें क्या होता है कि प्लस एच इफेक्ट में रेजोनेंस हो रहा था, और जिसमें मैंने बताया था कि ये सिग्मा पाई रेजोनेंस है, ये नॉन बॉन्ड रेजोनेंस है, या फिर इसी को हम लोग प्लस एच इफेक्ट भी बोल रहे थे, राइट। तो ये सारी बातें लास्ट क्लास में देखी थी हमने, और इस तरह से हमने रेजोनेंस कराया भी था इसको। अब मैंने एक बात और बताई थी कि जो एल्कीन की स्टेबिलिटी होती है वो हाइपर कॉन्जुगेशन पे डिपेंड करती है, मतलब जितने ज्यादा हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर बनेंगे एल्कीन की स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा होती है। ये लास्ट क्लास में मैंने आप लोगों को समझाया था। तो आज हम लोग वही बात करेंगे फर्दर, और मैं आपसे पूछूंगा इनमें से स्टेबिलिटी ऑर्डर क्या होगा, लेकिन उससे पहले मैं कार्बोकेटाइन के बारे में भी थोड़ा इन्वॉल्व कर देता हूँ। कार्बोकेटाइन में कैसे होता है स्टेबिलिटी का ऑर्डर, वो भी देख लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल स्टेबिलिटी का ऑर्डर नहीं, बेसिकली कार्बोकेटाइन में ये प्लस एच इंपैक्ट क्या होता है ये भी देख लेते हैं। तो बेसिकली क्या है कि लेट सपोज मैंने बोला कि ये तुम्हारे पास एक सी एच थ्री यहाँ लगा हुआ है, और उसके बाद यहाँ पे कार्बन है, इससे जुड़ा हुआ एक और कार्बन है जिसपे एक प्लस चार्ज है, और यहाँ पे लगे हुए हैं दो हाइड्रोजन, और यहाँ पे लगा हुआ है दो हाइड्रोजन, राइट। अब अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो प्लस चार्ज है ये तुम्हारा वो स्पेसिफिक जोन है जो एक फंक्शनल ग्रुप बोलो या वो टारगेट ग्रुप बोलो जिसके ऊपर आप बात कर रहे हो। जैसे पहले हमारा एल्कीन टारगेट ग्रुप था, अब हमारा कार्बोकेटाइन वो टारगेट पोजीशन है जिसके अबाउट हम अल्फा कार्बन डिसाइड करेंगे। तो मैंने आपको बताया था जो टारगेट लगा हुआ है उसके बाद जो भी कार्बन होते हैं that carbon is alpha carbon, और उसके बाद जो लगे होते हैं that is called as beta carbon. तो अगर ये तुम्हारा अल्फा कार्बन है तो फॉर श्योर इससे लगे हुए दो hydrogen will be your alpha hydrogen. अब जब ये दोनों हाइड्रोजन अल्फा हाइड्रोजन होंगे तो ये अल्फा हाइड्रोजन मैंने आपको बताया था, ये अल्फा हाइड्रोजन जो होते हैं ये एसिडिक हाइड्रोजन होते हैं। तो ये क्या करेगा, अपना हाइड्रोजन अपना इलेक्ट्रॉन यहाँ से इसको ट्रांसफर करके निकल जाएगा बाहर। तो जैसे इसको बाहर जाएगा ट्रांसफर करके अपना इलेक्ट्रॉन, तो आपको कुछ ऐसा मिलेगा कि यहाँ पर C और यहाँ पे H, H और फिर यहाँ पे H और फिर यहाँ पे कार्बन और एक हाइड्रोजन तो रहा, लेकिन दूसरे वाले ने अपना इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया है, राइट। उसके बाद फिर यहाँ पे सी एच एच और यहाँ पे आ जाएगा तुम्हारा प्लस चार्ज, राइट। उसके बाद क्या होगा अगले स्टेप में, तो अगले स्टेप में हम लोग यहीं पहुँच जाएँगे और ये वाला जो तुम्हारा इलेक्ट्रॉन दिख रहा है, this electron will be donated to this particular point, और इस बॉन्ड पे आ जाएगा तुम्हारा डबल बॉन्ड आ जाएगा। और इस डबल बॉन्ड के आने से क्या हुआ, जो कार्बोकेटायन था वो स्टेबलाइज हो गया। तो इस तरह से दो हाइड्रोजन मैंने यहाँ लगा दिए और बीच में हमने बाहर किसको निकाल दिया, H प्लस को। तो ऑब्वियसली हाइड्रोजन का बाहर निकलना मतलब H प्लस का बाहर निकलना मतलब वो एसिडिक हाइड्रोजन था, इसलिए बाहर निकल भी गया। तो अगर आप देखोगे तो हमने यहाँ पर कार्बोकेटायन को स्टेबलाइज कर दिया। अब सोचो अगर एक अल्फा हाइड्रोजन से ऐसे किया तो दूसरा हाइड्रोजन भी कर पाएगा, तो जितने अल्फा हाइड्रोजन होंगे उतने ही ज्यादा स्टेबिलिटी होगी उस पर्टिकुलर कार्बोकेटायन की। ये बात स्ट्रेट फॉरवर्ड आपको समझ में आना चाहिए, जितने भी अल्फा, अल्फा हाइड्रोजन होंगे उतनी ही ज्यादा स्टेबिलिटी होगी उस कार्बोकेटायन की। तो सर एक बात बताओ, प्रायोरिटी ऑर्डर में कार्बोकेटायन में स्टेबिलिटी चेक करते दौरान सबसे ज्यादा प्रायोरिटी किसको देंगे? तो बेटा वो, वो ऑर्डर तो मैं बाद में लिखाऊँगा जब मैं ओवरऑल ऑर्डर आपको समझाऊँगा कार्बोकेटायन की स्टेबिलिटी का, तो उसमें बताऊँगा एरोमेटिसिटी आएगा, फिर मेसोमेरिक आएगा, फिर जाके कहीं ना कहीं हाइपर कॉन्जुगेशन आएगा और फिर इंडक्टिव इफेक्ट आता है। तो ये चार ऐसे फ्लो में चलते हैं हम लोग। लेकिन चूँकि अभी मैं बस अभी बस मैं अल्फा हाइड्रोजन और हाइपर कॉन्जुगेशन पढ़ा रहा हूँ, तो मैंने आपको समझाया कि कार्बोकेटायन की स्टेबिलिटी में ये कैसे रोल प्ले करता है। तो लिख लो इसमें, इसमें लिख लो कि hyper conjugation, hyper conjugation, hyper conjugation in carbocation, in carbocation, hyper conjugation in carbocation. पिछली क्लास में हमने देखा था हाइपर कॉन्जुगेशन एल्कीन, राइट। ऐसे हमने यहाँ पे क्या देखा, हाइपर कॉन्जुगेशन इन कार्बोकेटायन। अब क्या है, वैसे ही रेडिकल के अंदर भी होगा, लेकिन वन टू वन साइड डिस्कस करने का कोई मतलब नहीं बनता। रेडिकल में भी ऐसा ही होगा कि एक हाइड्रोजन अपना यहाँ से लो इलेक्ट्रॉन दे देगा, फिर वो इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ से यहाँ तोड़ के इस, इसका जुड़ जाएगा, मतलब ये वाला जुड़ेगा इसके साथ यहाँ, यहाँ से रेडिकल यहाँ जाएगा, यहाँ डबल बॉन्ड बन जाएगा और एक हाइड्रोजन रेडिकल बाहर निकल जाएगा। तो वो भी हाइपर कॉन्जुगेशन का ही केस है, लेकिन समझ में आगे करना क्या है, बेसिकली यहाँ पे हो क्या रहा है, हाइपर कॉन्जुगेशन इफेक्ट के थ्रू प्लस एच इफेक्ट के थ्रू हम इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर रहे हैं टुवर्ड्स जो भी जिस भी पर्टिकुलर पॉइंट की बात कर रहे हैं, जैसे मल्टीपल बॉन्ड की बात करें तो मल्टीपल बॉन्ड की तरफ, और अगर हम कार्बोडाइन की बात करें कार्बोडाइन की तरफ, अगर हम रेडिकल की बात करें तो रेडिकल की तरफ, एज सिंपल एज। तो मतलब ये हो गया कि plus H effect is a electron donating effect, मतलब इसके थ्रू सामने वाले का इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ेगा या सामने वाले की इलेक्ट्रॉन डिफिशियंसी घटेगी, राइट, डिफिशियंसी कम होना शुरू हो जाएगा, एक्सेस बढ़ना शुरू होगा और जिससे स्टेबिलिटी बढ़ना शुरू हो जाता है। अब अगर बात करें सर कार्बोएनायन में क्या होगा, तो बेटा कार्बोएनायन में ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन एक्सेस में है, तो वैसे केस में उस केस में हम लोग कभी भी कार्बोएनायन के केस में स्टेबिलिटी हम कभी भी प्लस एच को देख के चेक नहीं करेंगे। मतलब, मतलब ये कि plus H, plus H effect से बढ़ने से स्टेबिलिटी जो है, स्टेबिलिटी जो है, स्टेबिलिटी ऑफ एल्कीन बढ़ता है, उसके बाद स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटायन बढ़ता है, स्टेबिलिटी ऑफ रेडिकल बढ़ता है, लेकिन स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोएनायन नहीं बढ़ता, क्योंकि प्लस एच इफेक्ट एक ऐसा इफेक्ट है जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट्स को हेल्प करता है, इलेक्ट्रॉन एक्सेस वाले को हेल्प नहीं करता। उसको तो वो डिमोट कर देता है या उसको तो और ज्यादा प्रॉब्लम में पहुंचा देता है कि ऑलरेडी सामने वाले के पास इलेक्ट्रॉन है, अगर हमने प्लस एच और दे दिया तो इलेक्ट्रॉन और आ गया, इलेक्ट्रॉन के बढ़ने से फर्दर और बढ़ने से स्टेबिलिटी जो होती है कंपाउंड की वो घटनी शुरू हो जाती है, अगर वो कार्बोनायन का केस है तो। अदरवाइज अगर ये तीन केस में आ रहे हैं तो बिल्कुल अगर अल्फा हाइड्रोजन बढ़ रहा है, अगर हाइपर कॉन्जुगेशन बढ़ रहा है तो स्टेबिलिटी जो होगी इनकी बढ़ेगी। लेकिन again this, this particular effect is not overall, other effect भी यहाँ डोमिनेट करते हैं, इससे भी ऊपर इफेक्ट्स होते हैं। और जो मैंने आपको बताया एरोमेटिसिटी के इफेक्ट हो गया, या नहीं तो तुम्हारा मेसोमेरिक इफेक्ट हो गया, these effects are even more powerful than hyper conjugation effect. तो सर मेसोमेरिक तो आपने बताया नहीं अभी तक। नहीं, मेसोमेरिक इफेक्ट मैंने बताया है लेकिन उसको फॉर्मली मैंने अभी तक नहीं पढ़ाया है। मेसोमेरिक इफेक्ट क्या था, जिसमें आप रेजोनेंस के थ्रू इलेक्ट्रॉन देते या लेते हैं। तो सर यहाँ भी तो आप रेजोनेंस कर रहे हो। नहीं बेटा, ये रेजोनेंस एक स्पेशल रेजोनेंस है, this is not a very general resonance. Resonance के सारे लॉस को ये फॉलो भी नहीं कर रहा, यहाँ पे सिग्मा बॉन्ड पार्टिसिपेट कर रहा है रेजोनेंस के अंदर। वेराज अगर मैं कन्वेंशनल रेजोनेंस की बात करूं तो वहां पे सिग्मा बॉन्ड पार्टिसिपेट नहीं करता था रेजोनेंस के अंदर, राइट। इस कारण से मेसोमेरिक इफेक्ट वो इफेक्ट है जहां पर कंप्लीटली कन्वेंशनल रेजोनेंस के थ्रू आप इलेक्ट्रॉन या तो डोनेट कर रहे हो या इलेक्ट्रॉन आप खींच रहे हो। अब वो क्या होता है, कैसे होता है, वो हम लोग आगे बात करेंगे अगले इफेक्ट के अंदर। लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा यहाँ पे बात कर लेते हैं स्टेबिलिटी ऑफ एल्कीन के बारे में। तो लिखो heading, compare the stability of alkene, compare the stability, stability of alkene. अब इसमें कुछ क्वेश्चंस मैं दे रहा हूं, आपको बताना है कंपेयर करके, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन, दो क्वेश्चन यहाँ पे सामने आ रहे हैं, अभी और भी दूंगा मैं, प्लीज इसको कॉपी कर लो। Sir minus effect H effect क्या होता है, बताता हूँ बेटा, कुछ समय रुक जाओ। अभी माइनस एच ज्यादा बड़ा इफेक्ट नहीं है, वो एक ही पर्टिकुलर कंपाउंड शो करता है, वो कौन है, ग्रुप शो करता है, वो कौन है बताता हूँ। और कुछ बच्चों को लगता है ना कि hyper conjugation is related to hydrogen, hyper यहाँ जो प्लस एच लिखा तो sir H stands for hydrogen, no no, H stands for hyper conjugation, it's not stand for hydrogen. हाँ, वो फॉर्चुनेटली ऐसा हो गया कि एच और हाइपर कॉन्जुगेशन दोनों मैच कर गए, एच एच मैच कर गया, बट ऐसा नहीं है कि हाइपर कॉन्जुगेशन से जो प्लस एच लिख रहा हूं तो that, that H stands for hydrogen, that H stands for hyper conjugation. Plus का मतलब इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहे हैं आप हाइपर कॉन्जुगेशन के थ्रू, माइनस एच का मतलब इलेक्ट्रॉन आप खींच रहे हैं हाइपर कॉन्जुगेशन के थ्रू, ठीक है। तो अपन चाहें तो लिख सकते हैं कि plus H effect is electron donating effect. पीछे जो हमने लिखा है ना, दो तरह के होते हैं, इसी में लिख लो, ये प्लस एच और माइनस एच में, ये प्लस एच में लिख लो कि it is electron donating effect, electron donating effect है। और ये जो माइनस एच है, this is electron withdrawing effect. Hyper conjugation का के एच का कोई लेना देना हाइड्रोजन से नहीं है, ध्यान रखना, क्योंकि अल्फा एच आ जाता है, इस कारण से हमें लगता है hyper conjugation and H are same, I mean H का मतलब हाइड्रोजन है वहां पर, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो ये प्लस एच का मतलब इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग इफेक्ट और माइनस एच का मतलब इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग इफेक्ट। तो this effect will help electron deficient species and this effect will help electron rich species, क्योंकि इलेक्ट्रॉन खींच के इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करके ये सामने वाले जो इलेक्ट्रॉन रिच है उसको ये हेल्प करेगा, क्योंकि सामने वाला ऑलरेडी कर्ज में है, ये इलेक्ट्रॉन खींच के उसको हेल्प करेगा। सर कार्बोकेटाइन से आ, से जो एल्कीन बनी वो ज्यादा स्टेबल इसलिए है ना because it has more pi bond. हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, पाई बॉन्ड है, साथ में चार्ज नहीं है, बहुत सारी बातें हो गई ना। पहले चार्ज था, अब चार्ज नहीं है, तो स्टेबिलिटी बढ़ गई ना बेटा। और याद रखना हाइपर कॉन्जुगेशन में सिग्मा बॉन्ड ऑपरेट करता है रेजोनेंस में, वेराज कन्वेंशनल में कभी भी सिग्मा बॉन्ड रेजोनेंस में ऑपरेट नहीं करता। इसमें देखो, इसमें क्या होता है, इसमें हम सिग्मा से बनाते हैं एलपी और एलपी से बनाते हैं, इसमें हम सिग्मा से बनाते हैं एलपी और फिर एलपी से बनाते हैं हम पाई बॉन्ड। यह हाइपर कॉन्जुगेशन में होता है, in hyper conjugation, this is the case in hyper conjugation, hyper conjugation. And conventional में क्या होता है, तो कन्वेंशनल में हम लोन पेयर से बनाते हैं पाई और पाई से बनाते हैं लोन पेयर, पाई से बनाते हैं lone pair. This is your conventional resonance, conventional resonance, conventional resonance, यही डिफरेंस है दोनों, ठीक है। हाँ चलिए आंसर आ गया आप लोगों का, परफेक्ट। और भी क्वेश्चंस दे रहा हूँ, चाहो तो ये लिख लो, चाहो तो कहीं पे लिख लो, इसको नोट करते चलो, कहीं कहीं पे जहाँ पे इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ ये लिख लो। चलिए बताएंगे इसमें पहले वाले में क्या आंसर होगा। Answer is A more than B. एक इफेक्ट पढ़ाता हूँ, दूसरा क्यों भूल जाते हो भाई? इसमें रेजोनेंस थोड़ा है, इसमें रेजोनेंस नहीं है। आपने हाइपर कॉन्जुगेशन काउंट तो किया, मैं मानता हूँ इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन ज्यादा है, तीन तीन छह दो आठ है, इसके अंदर तीन दो पांच है, राइट। लेकिन यहाँ पर रेजोनेंस है, डबल सिंगल डबल है, और यहाँ पर रेजोनेंस नहीं है। बात समझ में आ गया? ये गलती नहीं करना है, एक पढ़ने के बाद एक नहीं भूला जाता है। आड़ी बात समझ में? याद रखना, मैंने अभी जस्ट बताया था रेजोनेंस इफेक्ट जो है वो ज्यादा पावरफुल है किसके, हाइपर कॉन्जुगेशन से। आ गई बात समझ में? अगले वाले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, इसमें कौन सा सबसे आगे होगा बताओ? तो अभी आपने बताया सर आप में फोर्थ में कार्बन के अल्फा हाइड्रोकार्बन काउंट नहीं करेंगे आज, आप ए में फोर्थ कार्बन का अल्फा हाइड्रो, फोर्थ कार्बन का मतलब क्या, यहाँ से आया दो, ये अल्फा हो गया, और कौन है, ये नहीं मानेंगे, इसको अल्फा नहीं मानेंगे, याद रखना। मल्टीपल बॉन्ड के साथ लगा हुआ जो हाइड्रोजन होता है ना, वो एसिडिक हाइड्रोजन नहीं होता, क्लियर है। मल्टीपल बॉन्ड वाले हाइड्रोजन को हम काउंट नहीं करते, वो एसिडिक हाइड्रोजन नहीं होते, ठीक है कायरा। चलिए, मतलब ये वाला काउंट नहीं कर रहे हैं हम, और ना ही हम ये वाला काउंट कर रहे हैं, क्योंकि वो एसिडिक हाइड्रोजन इसलिए नहीं है बिकॉज वो मल्टीपल बॉन्ड के साथ लगा हुआ कार्बन है, तो उसके हाइड्रोजन एसिडिक हाइड्रोजन नहीं है। चलिए एनीवे इसमें आ जाओ, ये लिख लेना कहीं नोट करके कि मल्टीपल बॉन्ड के साथ लगा हुआ हाइड्रोजन हम काउंट नहीं करेंगे। आगे भी हम बहुत कुछ पढ़ाने वाले हैं, जहाँ पे मैकेनिज्म्स होगा वहां पे अल्फा हाइड्रोजन का बहुत बड़ा रोल होगा। तो अल्फा हाइड्रोजन कहाँ पे जहां भी बड़ा रोल होगा उन सारे हाइड्रोजन में वो हाइड्रोजन काउंट में नहीं आएगा जो कि मल्टीपल बॉन्ड के साथ लगा होगा, उसको हम अल्फा हाइड्रोजन काउंट नहीं करेंगे। आगे बहुत सारे मैकेनिज्म में हम इसको यूज करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो इस वाले में देखा जाए तो मेरे पास यहाँ पर एक अल्फा हाइड्रोजन है और यहाँ पे तीन अल्फा हाइड्रोजन है, राइट। तो तीन एक कितने हो गए, चार हो गए। अगर यहाँ देखो तो यहाँ पे तीन है, यहाँ पे तीन है, तीन तीन कितने हो गए, छह हो गए। दो यहाँ पर है, कितने हो गए, आठ हो गए, और दो यहाँ पे है, कितने हो गए, दस हो गए। तो यहाँ पर दस अल्फा हाइड्रोजन है। इस वाले में चेक करोगे तो दो यहाँ पे दिख रहे हैं, फिर दो यहाँ दिख रहे हैं, दो दो चार हो गए, और एक यहाँ पे दिख रहे हैं, तो पांच हो गए। और कोई ऐसा सच मेरे पास मल्टीपल बॉन्ड, मतलब ऐसा कोई मेरे पास और रेजोनेंस वगैरह तो है नहीं, तो तीन और एक चार हो गया, यहाँ पे दो दो चार छह दस हो गया, और यहाँ पर तुम्हारे पांच हो गए। तो सबसे आगे जाएगा बी, फिर आएगा सी और फिर आएगा ए। अब आ जाओ तुम नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। पांचवें नंबर का आंसर क्या होगा जल्दी बताओ। ये एल्काइन की स्टेबिलिटी बताना, दोनों में ज्यादा स्टेबल कौन है। का आंसर है सी बी ए, ओके। कायरा का आंसर है ए सी बी, आरव का आंसर है सी बी ए। बाबू सुनो ध्यान से, ए को तो सबसे लास्ट में रखना है बेटा, क्योंकि यहाँ पर एक एरोमेटिक पार्ट है, नहीं एंटी एरोमेटिक पार्ट है, तो इसलिए इसको तो हम सबसे लास्ट में रखेंगे, इसको तो सोचना ही नहीं है। अब आते हैं इन दोनों में, तो ऑब्वियसली इसके पास अल्फा हाइड्रोजन और इसके पास अल्फा हाइड्रोजन में ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन इसके पास है, तो इसलिए आंसर होगा सी और फिर आएगा बी। तो जिसका भी आंसर सी बी ए है दे आर करेक्ट। बेटा एंटी एरोमेटिसिटी अगर आपको दिख रही है किसी पर्टिकुलर मॉलिक्यूल के अंदर, एक पूरा का पूरा चंक ही एंटी एरोमेटिक है, तो you will have to consider them as a least stable alkene, right. चलिए अब यहाँ पर देखो इन दोनों में, तो यहाँ भी अल्फा हाइड्रोजन काउंट करके एल्काइन की स्टेबिलिटी भी आप बता सकते हैं। तो यहाँ पर ए जो है ज्यादा स्टेबल है किससे, बी से। ये तो सिंपल है, आराम से काउंट भी कर लोगे आप और बता भी दोगे। अब लिखो बेटा हेडिंग इसके बाद, यहीं पे एक छोटा सा टॉपिक आता है, that is heat of hydrogenation. जल्दी लिख लो, हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन। ऑल्दो मैंने ये टॉपिक आपको कहाँ पढ़ाया है, थर्मोडायनामिक्स में, वो भी काफी डिटेल में जाके, लेकिन कोई बात नहीं, फिर से पढ़ लेते हैं। हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन। सर पूरा एंटी एरोमेटिक है? हाँ, पूरा का पूरा। देखो अब मैंने लास्ट क्लास में समझाया था ना कितना डिस्क्रिप्टिव होके कि पूरा एंटी एरोमेटिक और नॉन एरोमेटिक और एरोमेटिक कोई चीज नहीं होता। हम उसको हमेशा बोलते हैं कि इसके अंदर एंटी एरोमेटिक फ्रैक्शन ज्यादा है। बात समझ में आ रही है? लास्ट क्लास में समझाया था ना। तो अगर कोई पूछेगा तो मैं बोलूंगा इसके अंदर एंटी एरोमेटिक करेक्टर प्रिवेल कर रहा है, इसके अंदर नहीं है, इसके अंदर भी नहीं है। आगे समझ में कायरा? आपके लेवल पे जीरो और वन होता है, लेकिन जब ऐसे क्वेश्चन करोगे तो आप जीरो वन पे नहीं जाएंगे, आप कैरेक्टर वाइज बात करेंगे। तो कैरेक्टर वाइज तो है। अब देखो अगर ऐसे पूछता कोई तो भाई यहाँ पर तो क्या है ना, ओवरऑल रिंग में रेजोनेंस नहीं है, इस पार्ट में बस रेजोनेंस है। तो जैसे मैंने लास्ट क्लास में आप लोगों को बताया था, अगर कोई पूछता है आपसे कि बताओ ये वाला कंपाउंड एरोमेटिक है कि नहीं है, तो आप बोलोगे हाँ है, क्योंकि हमें इससे मतलब नहीं है, मैंने इसको देखा, राइट। तो वैसे ही अगर मैं इसके बारे में बात करूं तो मेरे को इसने दिखाया तो मेरे को दिख रहा है ये एंटी एरोमेटिक है, तो ये उसी जोन में आएगा, उसी जोन में फॉल करेगा इसकी एनर्जी जो एंटी एरोमेटिक एनर्जी का जोन होता है। ठीक है बेटा, चलिए अब सुनना ध्यान से बेटा। तो इसको हम लोग यहाँ पे ये करते हैं, आगे बढ़ते हैं। हाँ, इसके बाद आता है heat of hydrogenation. Heat of hydrogenation क्या होता है, तो मैंने आपको बताया था it is the amount of heat released, right. चाहो तो लिख लो कहीं पे, मैंने लिखवाया हुआ है पहले। It is the amount of heat released when one mole of क्या, when one mole of hydrogen is added to any, बोलो, unsaturated, unsaturated compound to make it saturated, right. तो अगर हम कभी भी एक मोल हाइड्रोजन ऐड करते हैं तो जो भी हीट लगती है that is called heat of hydrogenation. ये पर मोल डिफाइन होता है, राइट। या मतलब हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन हमें समझ में आ गया। बेसिकली हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन एक पर्टिकुलर पाई बॉन्ड को अनसैचुरेटेड से सैचुरेट बनाने में जो भी एनर्जी अमाउंट रिक्वायर्ड होती है, सॉरी जो भी अमाउंट रिलीज होती है। तो मैंने आपको बताया था इट इज ऑलवेज एक्सोथर्मिक। मैंने बताया था it is always exothermic, always exothermic, exothermic, right. और यह है amount of heat, amount of heat released when one mole of unsaturated हाइड्रोकार्बन और वन मोल ऑफ सैचुरेटेड कंपाउंड। अब इसके अंदर मैंने हाइड्रोकार्बन क्यों नहीं लिखा, जरूरी नहीं है हाइड्रोकार्बन का ही हो, किसी का भी डिफाइन हो सकता है। मैंने ऑक्सीजन में हाइड्रोजन ऐड करा तो उसका भी डिफाइन हो सकता है, मैंने नाइट्रोजन में हाइड्रोजन ऐड करा उसका भी डिफाइन हो सकता है, डजेंट मैटर। अब यहाँ ध्यान रखना दो चीजें इसके अंदर, या तो कभी-कभी वो एच ओ एच पूछ लेगा, एच ओ एच पूछा, और कभी-कभी वो पूछ लेगा एच ओ एच पर डबल बॉन्ड। इन दोनों का ध्यान रखना। एच ओ एच अगर कभी पूछता है तो ये ओवरऑल मॉलिक्यूल की बात कर रहा है, ये ओवरऑल मॉलिक्यूल की बात कर रहा है, ओवरऑल मॉलिक्यूल। और एच ओ एच पर डबल बॉन्ड पूछ रहा है, मतलब ये पर डबल बॉन्ड बात कर रहा है, पर डबल बॉन्ड, पर डबल बॉन्ड एनर्जी रिलीज की बात कर रहा है। तो ध्यान रखना इस चीज का बेटा, कभी-कभी इसमें गोली मिल जाता है। अब क्या है, याद रखना एच ओ एच उसका ज्यादा होगा, एच ओ एच हायर है, इसका मतलब है stability of, stability of unsaturated compound, unsaturated compound, compound जो है वो कम है। तो मतलब ये हो गया कि जिसका एच ओ एच ज्यादा है वो कंपाउंड लेस स्टेबल है। तो इसलिए लिखा जाता है कि एच ओ एच जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या है, stability, stability of un, unsaturated compound. ये मैंने आपको समझाया था कभी जब पहले मैंने आपको पढ़ाया था, लेकिन फिर से आज एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ ये कैसे होता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने कहा कि मेरे पास ये वाला C S three, C, C S three और डबल बॉन्ड फिर सी एस थ्री और सी एस थ्री है, ठीक है। मैं इसमें हाइड्रोजन ऐड करूंगा, तो जब हाइड्रोजन ऐड करते हैं तो इसमें एक इंटरमीडिएट स्टेप आता है जिसको हम लोग ट्रांजिशन स्टेज, यहाँ पे ट्रांजिशन स्टेट बनता है इंटरमीडिएट स्टेप के अंदर, बट वो स्टेप की तरह काउंट नहीं होता, ये सिंगल स्टेप रिएक्शन ही माना जाता है। तो इसमें क्या होता है कि बीच के स्टेप में आपको बीच के स्टेज में एक ट्रांजिशन स्टेट बनता है और यहाँ पर हाइड्रोजन जो है वो इसके साथ आके ऐसे जुड़ जाता है और ऐसे करके एक पार्शियल बॉन्ड का डेवलपमेंट होता है हाइड्रोजन के साथ। अब चूंकि हाइड्रोजन एक ही बॉन्ड बना सकता है कंप्लीट इलेक्ट्रॉन के साथ, या मैं बोल सकता हूँ हाइड्रोजन एक ही इलेक्ट्रॉन शेयर कर सकता है, तो इसीलिए चूंकि इसने इधर थोड़ा इलेक्ट्रॉन शेयर कर लिया तो ये आपस में शेयरिंग थोड़ी कम हो जाएगी। सिमिलर फैशन में चूंकि कार्बन ने थोड़ा इलेक्ट्रॉन इससे शेयर कर लिया तो इस कारण से आपस में थोड़ी शेयरिंग कम हो जाएगी और यहां से ये वाला तुम्हारा बॉन्ड ब्रेकिंग होगा, ये तुम्हारा बॉन्ड फॉर्मेशन होगा, ये तुम्हारा बॉन्ड फॉर्मेशन होगा, ये तुम्हारा बॉन्ड ब्रेकिंग होगा और यहां से बनेगा फोर एम सी टी एस।
इसको बोलते हैं four member cyclic transition state. अब जब हमने ये बना और फाइनली बॉन्ड फॉर्म हो जाएगा, बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा और बन जाएगा कुछ इस तरह का C S three C C S three और यहाँ से लग गया हाइड्रोजन, सिंगल बॉन्ड आएगा C S three C S three और यहाँ लग जाएगा हाइड्रोजन। अब आप सोचो इस दौरान जो भी एनर्जी रिलीज हुई, that particular energy is known as heat of hydrogenation. और हमें एक और बात पता है इसके अंदर, हमें इसके अंदर एक और बात पता है, हमें इसके अंदर एक और बात पता है, वो बात क्या है कि अगर कभी भी ऐसा होता है, राइट, अगर कभी भी ऐसा हो बेटा, तो वैसे केस में हम लोग यहाँ पर एक you know catalyst को भी यूज करते हैं, राइट, और थोड़ी बहुत हीट एनर्जी का भी हम लोग यूज करते हैं इस पर्टिकुलर कंपाउंड, आई मीन इस पर्टिकुलर रिएक्शन के अंदर। अब एक कैटलिस्ट जो होता है निकल, प्लेटिनम, पैलेडियम कुछ भी यूज कर सकते हैं आप, मोस्टली डी ब्लॉक के मेटल्स होते हैं, आयरन नहीं यूज करते, निकल, प्लेटिनम, पैलेडियम ये सब अच्छे होते हैं, ये सब अच्छे एब्जॉर्बेंट होते हैं हाइड्रोजन के, तो इस कारण से इनकी सरफेस पर रिएक्शन कंपेरेटिवली बेटर होती है। तो जब ये तुम्हारा बनता है तो ये तुम्हारा हो गया सैचुरेटेड एल्केन, और ये क्या था तुम्हारा अनसैचुरेटेड एल्केन। अब इस दौरान जो एनर्जी रिलीज हुई, तो एनर्जी जब रिलीज हुई तो होता क्या है, देखो कोई भी रिएक्शन अगर एक्सोथर्मिक भी है तो रिएक्शन पहले, लेट सपोज ये तुम्हारे रिएक्टेंट की एनर्जी थी, फिर एनर्जी रिएक्शन कुछ लेता है और इस स्टेट पे आता है, इस स्टेज पे बनता है ट्रांजिशन स्टेट, राइट, और यहाँ पर सारे बॉन्ड बनने और बिगड़ने की कंडीशन पे रहते हैं। फिर उसके बाद क्या होता है, तो उसके बाद ये वापस से एनर्जी लूज करके और यहाँ बन जाता है product. So this is your product, this is your product and this was your reactant, right, this was your reactant. तो अगर आप देखोगे तो आपने जब यहाँ से यहाँ जाने में कुछ एनर्जी ली है और फिर आपने एनर्जी का करा है, रिलीज करा है, तो अगर आप सोचो ये वाला पर्टिकुलर कंपाउंड ज्यादा स्टेबल होगा तो आप ज्यादा एनर्जी लेंगे ताकि उस मल्टीपल बॉन्ड को आप तोड़ पाए, क्योंकि हमने भी जस्ट पढ़ा है कि मल्टीपल बॉन्ड जो होते हैं वो बहुत स्टेबल होते हैं अगर वो ज्यादा हाइपर कॉन्जुगेशन वाले हाइड्रोजन से सराउंडेड हो, राइट। तो यहाँ पर मल्टीपल बॉन्ड जो होगा वो बहुत ज्यादा स्टेबल होगा, जस्ट बिकॉज ऑब्वियसली यहाँ पे ढेर सारे अल्फा हाइड्रोजन है। तो वैसे केस में चूँकि ये बॉन्ड ज्यादा स्टेबल है तो इसको तोड़ना और इस जगह पे हाइड्रोजन ऐड करना कंपेरेटिवली एक मुश्किल टास्क होगा। तो अगर ये एक मुश्किल टास्क है तो ऑब्वियसली हमें ज्यादा एनर्जी को ऐड करना पड़ेगा, लेकिन जो नेट एनर्जी होती है किसी रिएक्शन की वो डिफरेंस होती है बिटवीन रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट की energy, and this particular difference is known as heat of, heat of reaction, जिसको आप लोग बोलते हैं हीट ऑफ रिएक्शन, और इसकी वैल्यू होती है heat of product minus heat of reactant.
तो चूंकि हीट ऑफ प्रोडक्ट कम है और हीट ऑफ रिएक्टेंट ज्यादा है, तो ऑब्वियस सी बात है कम में से ज्यादा को अगर माइनस करोगे तो you will get a negative value, and that is why heat of reaction have become negative and the process become exothermic. तो अगर इस केस में सोचो आप, अगर इस रिएक्टेंट की, रिएक्टेंट को अगर हम ज्यादा एनर्जी देंगे तो ऑब्वियस सी बात है हमें रिलीज एनर्जी कम मिलेगी, क्योंकि नेट रिलीज एनर्जी जो मिलेगी सो मिलेगी, बट नेट सेंस में एनर्जी कम मिलेगी। सर ऐसा कैसे? ऑब्वियसली हम चाहें तो इसको ऐसा भी लिख सकते हैं कि this particular difference can be defined as it is the it is the difference between this energy and this energy. अगर मैं इस एनर्जी को इस एनर्जी से, इस एनर्जी को अगर मैं इस एनर्जी से सब्ट्रैक्ट कर दूं तो मुझे वही डिफरेंस मिलेगा जो मुझे प्रोडक्ट में से रिएक्टेंट को माइनस करने से मिला। मतलब अगर मैं इन दोनों का भी डिफरेंस देखूं तो भी मेरे को वही मिल रहा है, इन दोनों का डिफरेंस देखूं तो भी मुझे वही मिल रहा है। तो मतलब ये हो गया कि मैं एक तरह से ये भी बोल सकता हूं कि heat of reaction is nothing but the energy required to you know initiate the reaction and the energy you know released when product is about to form, right? तो ये इन दोनों के एनर्जी का भी डिफरेंस कहा जा सकता है, ये इन दोनों के एनर्जी का भी डिफरेंस के तौर पे डिफाइन किया जा सकता है। तो मैं हीट ऑफ रिएक्शन को इन दोनों एनर्जी का डिफरेंस भी बोल सकता हूं। तो अगर ये एनर्जी ज्यादा है तो ऑब्वियसली डिफरेंस क्या होगा, कम होगा। अगर ये एनर्जी ज्यादा है तो डिफरेंस कम हो जाएगा, और अगर डिफरेंस कम हो जाएगा तो ऑब्वियसली, ऑब्वियसली आपका हीट ऑफ रिएक्शन कम हो जाएगा। हीट ऑफ रिएक्शन यहाँ पे कौन सा रिएक्शन है, this is your hydrogenation reaction, it means heat of hydrogenation कम हो जाएगा। तो इससे ये सामने आ गया कि ये वैल्यू कम होनी चाहिए तभी हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन ज्यादा होगा। तो ये वैल्यू कम कब होगी, जब ये कम स्टेबल होगा। और ये कम स्टेबल कब होगा, जबकि एल्कीन कम स्टेबल होगा। तो इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा है कि जो हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन है that is inversely proportional to stability of unsaturated hydrocarbon या अनसैचुरेटेड कंपाउंड। जितनी ज्यादा स्टेबल होगी उतनी मुश्किल होगी। इसको अदर वे में भी समझ सकते हैं कि अगर मान लो हमने बोला कि यहां से यहां तक आने में ऑब्वियसली आप ट्रांजिशन स्टेट तक जा रहे हो तो आपको एनर्जी ऐड करनी पड़ रही है। तो मान लो आपने 40 ऐड करा, 40 किलो जूल आपने ऐड करा, मतलब एक, एक एनी, एनी रैंडम वैल्यू ले रहा हूं मैं। फिर जब आप यहां से यहां जा रहे हो तो ये कौन सा प्रोसेस है, तो ये, ये वाला प्रोसेस है जब आप ट्रांजिशन स्टेट से प्रोडक्ट बना रहे हो तो यहाँ पे एनर्जी रिलीज हुई है। तो मान लेते हैं यहाँ रिलीज जो एनर्जी है वो मान लेते हैं माइनस का 200 किलो जूल है।
200 किलो जूल है। तो नेट एनर्जी हमें क्या मिली? तो नेट एनर्जी हमें मिली 160, because 200 minus 40 will be 160। Minus का 160 क्यों आ रहा है? बिकॉज ये प्रोसेस एक्सोथर्मिक है। तो वैसे मतलब रिलीज एनर्जी ज्यादा है, रिक्वायर्ड एनर्जी कम है। अब सोचो, जस्ट इमेजिन, अगर मैं इसकी जगह पे कोई और रिएक्टेंट ले लेता, मतलब मैंने लेट सपोज इसकी जगह पर ये लिया होता, अगर मैं इसकी जगह पर ये लिया होता, अगर मैं इसकी जगह पर ये लिया होता, देखो सी एच थ्री और सी एच थ्री, अगर मैं इसकी जगह पे दो, हाँ ये हो गया। अब अगर मैं इसकी जगह पर ये लिया होता और अगर मैं इसमें हाइड्रोजन को ऐड करता तो फॉर श्योर ये प्रोसेस जो है कंपैरेटिवली जल्दी हो जाता, मतलब ये रिएक्शन जल्दी हो जाता, जस्ट बिकॉज ये एल्कीन उतना स्टेबल नहीं है, क्योंकि इस एल्कीन के आसपास मात्र बहुत ही कम नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन है, राइट। तीन यहाँ दिख रहे हैं और एक यहाँ दिख रहे हैं, तो चार अल्फा हाइड्रोजन है, तो मात्र चार अल्फा हाइड्रोजन है। तो इस कारण से मैं बोलूंगा ये पर्टिकुलर जो है ये काफी अनस्टेबल वाला स्ट्रक्चर है। अगर ये अनस्टेबल है तो ऑब्वियसली आपको जहां पर यहाँ 40 लगा है तो इसका ट्रांजिशन स्टेट बनाने में प्रोबेबली हमें 10 लगेगा, और ट्रांजिशन स्टेट के बाद जब एनर्जी रिलीज होगी तो वो एनर्जी तो इतनी ही होगी क्योंकि एक ही, एक ही डबल बॉन्ड है, या इससे थोड़ी कम या ज्यादा कुछ भी हो, बट ये वैल्यू बहुत कम हो जाएगी। तो अगर ये वैल्यू बहुत कम हो जाएगी तो ऑब्वियस सी बात है आपको लगा कम और मिला ज्यादा, आपको लगा कम मिला ज्यादा, तो डिफरेंस क्या होगा, बहुत ज्यादा, और एनर्जी क्या होगी, बहुत ज्यादा, मतलब आपको मिलेगी ज्यादा हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन। तो इस कारण से एल्कीन की स्टेबिलिटी पर डिपेंड करता है हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन। अगर एल्कीन कम स्टेबल है तो एच ओ एच ज्यादा होगा, अगर एल्कीन ज्यादा स्टेबल है तो एच ओ एच कम होगा। आई होप सबको समझ में आ गया। तो अगर कोई पूछेगा इन दोनों में एच ओ एच किसका ज्यादा है, अगर मान लो ये ए है और ये बी है, तो मेरा आंसर होगा जो बी का एच ओ एच है वो ए से ज्यादा है। ये ऑर्डर ऑफ एच ओ एच है, ये एनर्जी ऑर्डर है बेटा, ऑर्डर ऑफ एच ओ एच है। This is not the order of stability, this is the order of H O H. ठीक है, सबको क्लियर है? आप सुनना ध्यान से बेटा। तो यहां पर आ गया तुम्हारा, तो पॉइंट नंबर वन, अगर मैं एच ओ एच कंपेयर करने की बात करूंगा तो सबसे पहली बात तो हो गई कि एच ओ एच जो है ये प्रोपोर्शनल है number of alpha, number of sorry number of multiple bond के। मल्टीपल बॉन्ड ज्यादा तो एच ओ एच ज्यादा, बिकॉज एक बॉन्ड को तोड़ोगे तो एक एक्स एनर्जी निकलेगी। तो अगर मान लो दो बॉन्ड को अगर हम अनसैचुरेटेड से सैचुरेट करेंगे तो टू एक्स निकलेगी, तीन करेंगे तो थ्री एक्स निकलेगी, चार को तो चार एक्स निकलेगी। जैसे जैसे मल्टीपल बॉन्ड बढ़ेंगे वैसे एच ओ एच भी क्या होगा, बढ़ेगा। दूसरा है inversely proportional to stability of unsaturated, और ऐसा भी बोल सकते हैं inversely proportional to hyper conjugation Hyper conjugation slash resonance slash aromaticity, अगर ये सब आ गया तब तो ऑब्वियस सी बात है, तब तो ऑब्वियस सी बात है एच ओ एच क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि तुम्हारा एल्कीन बहुत स्टेबल हो गया तो ऑब्वियस सी बात है आपको ज्यादा एफर्ट करना पड़ेगा उसके स्टेबिलिटी को ब्रेक करने में। तो जब आपने स्टेप एफर्ट्स ही ज्यादा कर दिए तो नेट प्रॉफिट क्या होगा, आपको कम हो जाएगा। आपने उसको तैयार करने में ही बहुत पैसा लगा दिया, अब उससे मिलेगा क्या, तो अगर तैयार करने में पांच लगा और मिल रहा है सौ, तो नाइन्टी फाइव का प्रॉफिट है। और तैयार करने में ही लग गया लेट सपोज पचास और मिल रहा है फिर भी सौ, तो नेट प्रॉफिट क्या हो गया, घट गया। इसलिए जब तैयार करने में ज्यादा कब लगेगा, जब उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा होगी। तो स्टेबिलिटी किस बात पे डिपेंड करती है, तो ऑब्वियसली हाइपर कॉन्जुगेशन, रेजोनेंस, एरोमेटिसिटी, है ना, इन सारे फैक्टर्स पे। सर इन जनरल ये वाला, आ, ये ग्राफ रीड करना बता दीजिए प्लीज। बेटा ये ग्राफ रीड करने में कुछ भी नहीं है, यहाँ से ऊपर की तरफ जाते हैं तो एनर्जी क्या होती है, देखो यहाँ से लेके यहाँ तक जा रहे हो आप, राइट, तो एनर्जी आपको देना पड़ रहा है। रिएक्टेंट से आप बनाते हो transition state, this is your energy axis and this is your time axis. और फिर जब एक बार ट्रांजिशन स्टेट बन जाता है तो फिर उसके बाद आप प्रोडक्ट की तरफ मूव करते हैं तो एनर्जी रिलीज होती है। ये कभी-कभी नीचे तक जाएगी, कभी ऊपर ही रह जाएगी, इससे भी ऊपर। जब नीचे तक आई तो अपन बोलते हैं इसको एक्सोथर्मिक, अगर ऊपर तक ही रह गई तो बोलते हैं एंडोथर्मिक। ऊपर तक रहने का मतलब है आपने लिया ज्यादा दिया कम, मतलब नॉन प्रॉफिटेबल चीज है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई दुकान बनाने में तुमने लगा दिया सौ रुपए और तुमको उससे लेट सपोज अर्न हो रहा है रो-, रोज का पचास रुपए, नहीं रोज का नहीं, हर दिन तुमको सौ रुपए खर्च करके पचास रुपए मिल रहा है, तो क्या होगा, लॉस ही तो हुआ, लॉस हो गया ना फिर तो। दिया आपने ज्यादा मिला कम, लेकिन यहाँ क्या हुआ है, लिया दिया आपने कम मिला आपको ज्यादा, तो नेट प्रॉफिट है। लेकिन ये कितना ज्यादा बड़ा है उस पर डिपेंड करेगा नहीं कितना प्रॉफिट है आपके पास। अगर ये जितना छोटा होगा उतनी ही ज्यादा आपको एनर्जी मिलेगी नेट सेंस में। चलिए तो इसी के साथ आगे बढ़ते हैं हम आगे। तो एच ओ एच में समझ में आ गया, आप कुछ क्वेश्चंस लिख लेते हैं, तो लिख लो इसमें कंपेयर, कंपेयर एच ओ एच, ठीक है, कंपेयर एच ओ एच। ओ सबके हो गए, बढ़िया।
चलो शुरू करते हैं। कौन कौन से क्वेश्चन क्या किया आप लोगों ने? कायरा के आंसर आ रहे हैं, पहले वाले का बी सी ए, दूसरे का ए बी। ओके, सबसे स्टेबल बी है, सबसे ज्यादा एच ओ एच बी का, ओके, देन सी का एंड देन ए का। ओके, बहुत ही अच्छा बोला है या नहीं देखते हैं चेक करके। तो ए का सबसे लास्ट में जाएगा बिकॉज रेजोनेंस है इसके अंदर। बी में हाइपर कॉन्जुगेशन कम है और सी में हाइपर कॉन्जुगेशन ज्यादा है। बहुत बढ़िया आंसर किया बेटा आपने, तो answer is B C A, बिल्कुल सही है। यहाँ पर देखो इनमें तो रेजोनेंस सबसे पीछे चला गया है बिकॉज स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा हो गई। अब इन दोनों में बात चले तो इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन ज्यादा है, इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन कम है, तो ऑब्वियसली ये आगे जाएगा वो पीछे आएगा। इस वाले के अंदर ऑब्वियसली बात है ये बहुत अनस्टेबल हो गया, ये कंपेरेटिवली स्टेबल है, तो ऑब्वियसली जो ए का हाइपर कॉन्जुगेशन आई मीन जो ए का एच ओ एच वो ज्यादा होगा बी से। इसके अंदर अगर आप देखोगे तो ऑब्वियसली ये तुम्हारा एरोमेटिक है, ये तुम्हारा एंटी एरोमेटिक है, तो ऑब्वियसली बी का ज्यादा होगा ए से। इसके अंदर बात करोगे तो ये एरोमेटिक कंपाउंड है, ये नॉन एरोमेटिक कंपाउंड है, तो ऑब्वियसली ए का ज्यादा होगा, आई मीन बी का ज्यादा होगा ए से। क्या कर रहा हूँ, बी का ज्यादा होगा ए से, राइट। उसके बाद अगले क्वेश्चन के अंदर आओ तो यहाँ पर देखो ये एरोमेटिक हो गया, ये नॉन एरोमेटिक, ये भी नॉन एरोमेटिक। तो सबसे ज्यादा तो ऑब्वियसली इसका होना चाहिए, क्योंकि इसका होना चाहिए बिकॉज नॉन एरोमेटिक। बट बेटा यहाँ पर इसका उसका से मतलब नहीं, यहाँ पे मल्टीपल बॉन्ड भी डिफरेंट है। अभी तक क्या था, मल्टीपल बॉन्ड सेम थे, बट यहाँ पे मल्टीपल बॉन्ड भी डिफरेंट है, तो we have to take care of it. तो मल्टीपल बॉन्ड जहाँ ज्यादा वहां पे वहां पर हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन ज्यादा, मैंने बताया था एक में अगर एक्स है तो दो में टू एक्स, थ्री में थ्री एक्स, इसमें एक मल्टीपल बॉन्ड, इसमें दो मल्टीपल बॉन्ड, इसमें तीन मल्टीपल बॉन्ड। तो आंसर कायदे से सी सबसे ज्यादा होना चाहिए, बट आंसर होता है बी, क्योंकि यहाँ पर एक स्पेशल इफेक्ट आता है mesomeric, I mean aromatic effect. Aromaticity होने के कारण जो जितना बढ़ना चाहिए थ्री बॉन्ड डबल बॉन्ड आने से उतना नहीं बढ़ता, क्योंकि इसकी स्टेबिलिटी बहुत ज्यादा हो जाती है, तो उसको ब्रेक करने में हमें बहुत एनर्जी लग जाती है, और जिस कारण से जो बी का है वो ज्यादा होता है किससे, सी से, और सी का ज्यादा होता है ए से। बात समझना, सी का सबसे आगे होना चाहिए बट सी का नहीं होता है, जस्ट बिकॉज ऑफ इसका एरोमेटिसिटी इसके बहुत ज्यादा स्टेबिलिटी इसको देता है, और उस स्टेबिलिटी को ब्रेक करने के लिए हमें देना पड़ता है ज्यादा एनर्जी, और जिस कारण से वो जो जितना एडिशनल बढ़ा था ट्रिपल तीसरा डबल बॉन्ड आने से वो कंपनसेट हो जाता है। तो अल्टीमेटली जो डबल बॉन्ड दो वाला केस है उसके अंदर बस रेजोनेंस है, no aromaticity, so that is why B wins over C और फिर ए। ये स्पेशल केस है, स्टार मार्क कर लो, याद रखना, दिमाग में रखना, याद रखना। अब आ जाओ इसके अंदर, यहाँ पे डबल और यहाँ भी डबल, तो ऑब्वियसली ये बी जा, बी ज्यादा स्टेबल है ए से, और दोनों में एक ही सिंगल बॉन्ड है, तो ऑब्वियसली एक ही एच ओ एच ज्यादा होगी किससे, बी से।
इसके अंदर देखो इसमें दो डबल बॉन्ड है, इसमें एक डबल बॉन्ड है, तो ऑब्वियसली बी का ज्यादा होगा किससे, ए से। सर क्यों, यहाँ तो रेजोनेंस स्टेबिलिटी बढ़ गई। अबे स्टेबिलिटी तो बढ़ गई, बट रेजोनेंस के कारण स्टेबिलिटी बढ़ी, स्टेबिलिटी जब बढ़ी तो स्टेबिलिटी बढ़ने से इतना भी नहीं बढ़, इतना भी ज्यादा नहीं बढ़ गया कि हमें तोड़ने में इतनी एनर्जी लग गई कि दूसरा वाला डबल बॉन्ड कंपनसेट हो गया, ऐसा नहीं हुआ। रेजोनेंस होने से जैसे मान लो यहाँ से लेट्स सपोज 40 किलो जूल बाहर निकला तो यहाँ से 80 निकलना चाहिए, बट 80 नहीं निकला, 70 निकला, जस्ट बिकॉज ऑफ यहाँ पे 10 जो था ये रेजोनेंस एनर्जी था। रेजोनेंस एनर्जी हमें देना पड़ गया ताकि हम इसके रेजोनेंस को ब्रेक कर पाए, तो इस कारण से 80 निकलना चाहिए कायदे से, बट निकला 70, लेकिन 70 अभी भी 40 से क्या है, ज्यादा है, तो इस कारण से बी मोर देन है। हाँ, अगर कोई मेरे से पूछेगा कि बताओ एच ओ एच पर डबल बॉन्ड क्या होगा, तब मेरा आंसर होगा ए मोर देन बी। बात तो को समझना बेटा, अगर पर डबल बॉन्ड पूछा तो यहाँ तो 40 है, यहाँ पे 70 डिवाइड बाई 2 मतलब 35, राइट। सर आपको कैसे पता लगा 70 ही होगा? मैं तो रैंडम कोई डेटा के बारे में बात कर रहा हूँ। 80 से अगर 80 से अगर कुछ भी घटा, बिकॉज अगर ये 40 माना तो ये 80 होना चाहिए, बट रेजोनेंस है तो रेजोनेंस एनर्जी आ गई, रेजोनेंस एनर्जी को ब्रेक करना पड़ेगा, रेजोनेंस स्टेबिलिटी को ब्रेक करना पड़ेगा, तो you will have to put that much of energy जो रेजोनेंस एनर्जी कहलाती है। रेजोनेंस एनर्जी जो कहलाती है वही एनर्जी हमें देनी पड़ती है इसको। जब उतनी एनर्जी हम इसको देंगे तो ऑब्वियस सी बात है जो मिला उससे उतनी एनर्जी घट गई, तो उतनी एनर्जी घटी तो मान लो वो 10 घटी तो 70 हो गया। 70 डिवाइड बाई 2 बिकॉज पर डबल बॉन्ड की बात कर रहे हो तो 35 आएगा, इसलिए B more than A would be answer overall. This is the answer overall. And A more than B, A more than B, A more than B is HOH per double bond, HOH per double bond. इस बात का ध्यान रखना बेटा, वो पूछना क्या चाह रहा है, HOH पर डबल बॉन्ड पूछ रहा है या ओवरऑल पूछ रहा है। तो अगर ओवरऑल पूछा तो दो multiple bond always more than single multiple bond, exceptional over here. और अगर पर डबल बॉन्ड पूछ रहा है तो ऑब्वियसली यहाँ रेजोनेंस है, यहाँ रेजोनेंस नहीं है, तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पे कंपेरेटिवली कम हो जाएगा नेट। चलिए अभी समय देखो, ये ट्रांस एल्कीन है और ये सिस एल्कीन है। सिस की स्टेबिलिटी कम होती है, ट्रांस की ज्यादा होती है, तो वैसे केस में बी जो है वो मोर देन ए हो जाएगा। स्टेबिलिटी कम है तो एच ओ एच ज्यादा होगा। सर क्यों होती है ट्रांस की ज्यादा? बिकॉज बेटा ट्रांस में उल्टे पोजीशन पे होते हैं तो स्टेरिक हिंड्रेंस कम होता है, सिस में सिमिलर पोजीशन में तो स्टेरिक हिंड्रेंस ज्यादा हो जाता है। यहाँ तो बहुत ही सिंपल है, ये एंटी एरोमेटिक है, ये एरोमेटिक है नहीं, नॉन एरोमेटिक है, तो ऑब्वियसली बात है एक ही बहुत ज्यादा होगी इससे बी से। इसके अंदर आ जाओगे तो देख के क्लियर लग रहा है कि भाई यहाँ पर सबसे ज्यादा हाइपर कॉन्जुगेशन है, सब में एक ही सिंगल बॉन्ड है, राइट, एक ही डबल बॉन्ड है। पहले ये चेक कर लिया करना डबल बॉन्ड सिमिलर है कि नहीं है। अगर डबल बॉन्ड सिमिलर नहीं होंगे तो फिर डबल बॉन्ड का भी नंबर ज्यादा तो एच ओ एच ज्यादा, except in this particular case. तो वैसे केस में एच सब में डबल बॉन्ड एक ही है। अब काउंट करते हैं हाइपर कॉन्जुगेशन, तो यहाँ पर हाइपर कॉन्जुगेशन 3 3 6 2 8 2 10 है, यहाँ पर 2 2 4 है, 2 2 4 1 5 है, और यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर 3 और 1 4 है, तो ऑब्वियस सी बात है दो दो चार एक पांच, यहाँ पे तीन, तो सबसे आगे सबसे स्टेबल तो बी हो गया, उसके बाद ए, उसके बाद सी, तो मतलब मेरा आंसर होगा सी, फिर ए और फिर बी। अब इसमें एच ओ एच पर डबल बॉन्ड पूछे या ओवरऑल एच एच पूछे, दोनों आंसर सेम ही होगा, बिकॉज एक ही डबल बॉन्ड है तो पर डबल बॉन्ड क्या होता है, आ रही बात समझ में। और इसमें अगर एच ओ एच पर डबल बॉन्ड पूछेगा तो ऑब्वियसली बात है, अगर मान लो इसका चालीस है तो इसका अस्सी हो गया, इसका एक सौ बीस होना चाहिए, बट एक सौ बीस नहीं हो, उससे बहुत कम होगा, राइट। उससे बहुत कम मतलब क्या, मतलब एक सौ बीस, अ, अस्सी से भी कम हो जाएगा। इसका एक सौ बीस होना चाहिए, अगर ये चालीस है तो ये अस्सी हो गया, अगर ये अस्सी है तो ये एक सौ बीस होना चाहिए, फोर्टी थ्री जा, तो कायदे से एक सौ बीस होना चाहिए, बट ये अस्सी से भी कम हो गया, जस्ट बिकॉज ऑफ एक सौ बीस में से जो माइनस हुआ वो मान लो पचास माइनस हो गया। ये पचास क्या है, ये रेजोनेंस एनर्जी है, बट ये बहुत ज्यादा क्यों है, क्योंकि एरोमेटिसिटी आ चुकी है, तो नेट सेवेंटी हो गया, तो यहाँ पे नेट सेवेंटी हो गया, यहाँ पे नेट तुम्हारा एटी है और यहाँ पे नेट तुम्हारा चालीस है। अब चालीस डिवाइड बाय एक, यहाँ पे अस्सी नहीं होगा, अस्सी से थोड़ा कम होगा बिकॉज यहाँ पे रेजोनेंस भी है, तो मान लो सेवेंटी फाइव हो गया, तो seventy five divide by two that is thirty seven point five, तो मतलब पर डबल बॉन्ड जो आंसर होगा वो होगा ए, फिर तुम्हारा बी एंड देन तुम्हारा C. This will be per double bond, H O H per double bond and this will be overall H O H. आ गया समझ में सबको? ये लिख लो बेटा, अगर लिख रहा है कोई इसको तो लिख लेना, पर डबल बॉन्ड है ये, दिस इज ओवरऑल। ये स्टार मार्क कर लेना, ये इंपॉर्टेंट है, भूल सकते हैं आप, ठीक है बेटा। इसी के साथ आज खत्म हो गया तुम्हारा H O H, heat of hydrogenation, और तुम्हारा खत्म हुआ लास्ट क्लास तक हाइपर कॉन्जुगेशन हो गया। अब जो बची हुई चीज है वो है हमारे पास हीट ऑफ कंबशन और फिर मेसोमेरिक इफेक्ट।